हमारे पास में जितने भी रिजर्व था, जितना भी स्टॉक आया था वो खत्म हो गया है और हमारे पास इस वक्त Covishield के जितने सेंटर्स थे वो चल रहे हैं, लेकिन Covaxin के सेंटर्स हमें बंद करने पड़े हैं। 17 स्कूलों में करीब 100 से ज्यादा सेंटर्स हमको बंद करने पड़े हैं Covaxin के। मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा केंद्र सरकार से कि देश में, राष्ट्र में इस समय जो संकट है उसकी गंभीरता को समझें और एक राष्ट्र की सरकार की भूमिका निभाएं।
18 साल से 44 साल के लोगों को वैक्सीन लगने का जो कार्यक्रम चल रहा था उसमें आज से थोड़ी सी रुकावट आई है, क्योंकि Covaxin की जो डोजेज हैं वो दिल्ली में खत्म हो चुकी हैं, जबकि Covishield अभी 4 से 5 दिन की बाकी है, जैसा दिल्ली सरकार ने बताया है। इस वक्त मोतीबाग में हम लोग मौजूद हैं। यहाँ पर एक सरकारी स्कूल है जिसमें एक सेंटर बनाया गया है और इस सेंटर में Covaxin अब तक लगाई जा रही थी। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर पोस्टर भी लगाया गया है जिसमें लिखा हुआ है कि Covaxin जो है वो यहाँ पर लगाई जा रही है। 3 तारीख से ये वैक्सीनेशन का कार्यक्रम शुरू हुआ था दिल्ली में और अलग अलग कई सारे सरकारी स्कूल तैयार किए गए थे जहां पर लोगों को लगातार वैक्सीन लगाई जा रही थी। लेकिन अब सरकार का कहना है कि Covaxin की अब एक भी डोज नहीं बची है। हालांकि Covishield की एक नई खेप जरूर पहुंची है।
covid vaccine पर्याप्त ना होने के कारण आज टीकाकरण बंद है। ये पोस्टर जो है वैक्सीनेशन सेंटर जो दिल्ली में है जहां पर Covaxin लगाई जा रही थी, इसी तरीके के तमाम पोस्टर्स देखने को मिल रहे हैं। ये 11 तारीख को लगा है, यानी कि कल से इस सेंटर में वैक्सीनेशन बंद है क्योंकि Covaxin यहां पर लग रही है जिसका स्टॉक दिल्ली में खत्म हो चुका है। लोग भी यहाँ पर हैं जो इंतजार कर रहे हैं। आप लोगों का रजिस्ट्रेशन था?
हाँ जी, हाँ जी।
कब का रजिस्ट्रेशन था?
हम कल कैसे है?
कल से है।
हाँ,
तो अब कितने बार आ गए हैं यहाँ चेक करने?
दो बार आ गए।
2 बार आ गए। तो अभी कुछ पता चल रहा है कब खुलेगा, क्या है?
हाँ, अभी तो कुछ बताया नहीं इन्होंने।
कुछ नहीं बताया। आपका भी रजिस्ट्रेशन था?
हाँ, कल का था, कल बंद था।
हाँ
आज आए हैं तो बोले इंतज़ार करो अभी, तो अभी खड़े हैं, अभी देखते हैं कब तक आएगा।
हाँ,
खड़े हैं, लाइन में लगे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं।
चलिए, तो फिलहाल यहाँ पर वैक्सीनेशन बंद है, लेकिन क्योंकि कोई जानकारी नहीं है कि कब वैक्सीन आएगी, इसीलिए यहाँ पर लोग खड़े होकर लाइन में भी लग गए हैं, इंतजार कर रहे हैं। कल दिल्ली सरकार की तरफ से ये जानकारी दी गई थी कि दिल्ली में Covaxin का स्टॉक खत्म हो गया है। ऐसे में वो 125 सेंटर्स जहां पर Covaxin के जो टीके हैं वो लग रहे हैं वो बंद हो गए हैं और Covishield की नई खेप जो है तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा जो स्टॉक है वो आना है। हालांकि Covishield अभी 3 दिनों के लिए स्टॉक दिल्ली के पास उसका मौजूद है, लेकिन तमाम वो सेंटर जहां पर Covaxin लग रही थी वो फिलहाल बंद है।